एक बुढ़ी भिखारी की अनोखी कहानी हर एक दिन एक भिखारी दर्वाजे के पास आकर भीख मांगता था और घर का मालिक हमेशा घर के बाहर आते ही उसे देकर फिर जाया करता था कई बार उसके लिए गालियां भी बखता ओ कहता तु जिन्दा ही क्यों है पूरी जिन्दगी ऐसा ही भीख मांगेगा क्या धर्ती का बोज क्यों बना बैठा है और कभी कभी उस भिखारी को गुसे में वा धक्का भी मार दिया करता इतना कुछ हो जाने के बवजूद भिखारी के मुँँ से सिर्फ यहे निकलता कि भगवान तुम्हारे पापों को माफ करे एक बार सेठ को धन्दे में बड़ा नुकसान होने की खबर मिले सेठ बहुत परिशान था कि तभी उसके दर्वाजे पर वही भिखारी आया गुसे में अपना आपक होते हुए सेठ ने उस बिखारी को पत्थर दे मारा पत्थर लगने के कारण बिखारी का सर फुट गया और उसके सर से खून बहने लगा फिर भी दर्द से कराहते हुए बिखारी ने इतना ही कहा भगवान तुम्हारे पापों को माफ करे बिखारी महां से चला गया सेठ सोच में पड़ गए भिखारी को पत्थर मारा फिर भी उसने सिर्फ प्राथना की सेठ का गुसा शांत हुआ शेर का मन शांत हुआ भिखारी का रहासिय जानने के लिए सेठ ने भिखारी का पिछा करना शुरू कर दिया भिखारी जहां जहां जाता सेठ उसके पीछे जाता सेठ ने देखा कि कोई उसको खाना देता कोई उसको मारता कोई अपमानित करता तो कोई गाले देता लोग भिखारी के साथ चाहे जैसा ब्योहार करते लेकिन भिखारी सब के लिए एक ही प्राथना करता भगवान तुम्हारे पाप माफ करे अब रात होने को आई थी बिखारी अपने घर जाने के लिए लवटा ओ अपने घर पहुच गया लेकिन सेट अभी उसका पीछा कर ही रहा था एक पुरानी तुटी हुई खटिया पर एक बुढ़ी अवरत लेटी हुई थी काफी कमजोर और बिमार लग रही थी वह बिखारी की पतनी थी अपने पती को वापस आता देख वह खाट से उठ खड़ी हुई पतनी ने अपने पती के भीख वाले कटोरे में देखा उसमें सिर्फ आधी बासी रोटी थी उसे देखर वह बोली आज बस इतना ही मिला और हाँ आपके सिर से खुन निकल रहा है ये चोट कैसे लगी बुढ़ा भिखारी बोला आज बस इतना ही मिला किसी ने कुछ दिया ही नहीं सबने गालियां दी और एक ने पत्थर भी फेका इसलिए मेरा सर फट गया एक गहरी ठंडी सांस लेकर बुढ़ा भिखारी फिर से बोला यह मेरे ही पाकों का फल है तुम्हें याद है कुछ सालों पहले हम कितने अमेर थे क्या कुछ नहीं था हमारे पास हमारे पास हर्ची जरूरत से ज़्यादा थी लेकिन हमने कभी दान नहीं किया और उससे भी बुरा हमने उस अंधे भिखारी के साथ किया जो हमारे द्वार पर भीख मागने आया करता था बुड़ी पतने की आखों में आशू आ गये वह बोली हाँ हम उस बिचारे अंधे के साथ बहुत बुरा करते थे उसका अपमान करते थे उससे खाने के लिए रोटी की जगह कागज दिया करते उसका मजाक उड़ाया करते और कभी कभी मारा भी करते मैंने कभी उसको रास् किये की सजा देगा भगवान तुम्हारे पापूं की सजा जरूर देगा उसका श्राप सच हुआ और हम इस दुख भरी जिन्दगी में आ गये विखारी बोला हाँ उसका श्राप सच हुआ इसलिए मैं किसी को बद्दुआ नहीं देता चाहे कोई मेरे साथ कैसा भी उसके लिए प्रार्थना करता हूं मैं नहीं चाहता कि कोई भी हमारे जैसे जिन्दगी का अनुभाव करे किसी को भी हमारे जैसे दुखों का सामना करना पड़े ओ नहीं जानते कि वह कितना बड़ा पाप कर रहे हैं इसलिए अंजाने में हुए पाप की ऐसी सजा किसी को वही मिले मैं नहीं चाहता सेट वही पर छुपकर यह सारी बाते सुन रहा था अब उससे सब कुछ समझ में आ गया था भीखारी और उसकी पतने ने वह आधी रोटी मील बाट कर खाए और भगवान को धन्यावाद बोलकर सो गए अगले दिन बड़ा भीखारी फिर से भीक मा सेट के घर के पास जाते ही सेट ने पहले से गरम रोटी उसके लिए निकाल कर रखी थी उसे देते हुए सेट विन अमरता से बोला माफ कर दिजेगा बाबा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई बुढ़ा भिखारी बोला भगवान तेरा भला करे इतना कहकर वह आगे नि लेकिन भगवान सिर्फ कर्म के हिसाब से उसको फल देता है क्या हुआ अगर भगवान नहीं दिखता है तो लेकिन यह बात बिलकुल सच है उसके खाते में सबका हिसाब बहुत बहुत पक्का होता है इसलिए जब किसी के लिए कुछ भी करो तो अच्छा ही करो दोस्तों एक बुढ़े भिखारी की अनोखी कहानी आपको कैसी लगी प्लेस कमेंट करके अपनी राज जरूर दिजेगा और यदि चैनल में नए हैं तो प्लेस चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब किजेगा ताकि हम आपके लिए और अच्छे-च्छी कहानिया ला सके धन्यवाद